गुड मॉर्निंग, स्वागत करते हैं आप सभी का अपने YouTube channel JSSC DEFENCE ZONE में। आज की इस वीडियो में हम गणित शिक्षा शास्त्र से संबंधित कुल 22 प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और वीडियो के अंत तक बने रहिए। तो आज के लिए पहला क्वेश्चन है, गणित सभ्यता और संस्कृति का दर्पण है, यह कथन किसने कहा है? ए बेकन ने कहा है, ऑप्शन बी हॉन्गबेन ने, option C Lanka, option D Dutton. तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हॉन्गबेन। हॉन्गबेन का कथन है कि गणित सभ्यता और संस्कृति का दर्पण है। नेक्स्ट है, गणित विषय की पाठ्य पुस्तकें किस विधि पर आधारित होकर लिखी जाती है? ऑप्शन ए संश्लेषण, बी प्रयोगात्मक, सी आगमन, डी प्रदर्शन। गणित विषय की पाठ्य पुस्तकें संश्लेषण विधि पर आधारित होती हैं। नेक्स्ट है, प्राथमिक स्तर पर गणित का क्या महत्व होता है? ऑप्शन ए सांस्कृतिक, बी सामाजिक, सी धार्मिक या डी मानसिक। प्राथमिक स्तर पर गणित का महत्व होता है मानसिक। नेक्स्ट है, उपलब्धि परीक्षण व नैदानिक परीक्षण में क्या अंतर है? ऑप्शन ए उद्देश्यों का अंतर, ऑप्शन बी प्रकृति का, ऑप्शन सी कठिनाई स्तर का अंतर या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। उपलब्धि परीक्षण व नैदानिक परीक्षण के बीच उद्देश्यों का अंतर होता है। नेक्स्ट है, गणित की सभी शाखाओं में प्राचीनतम कौन सी शाखा है? ऑप्शन ए रेखा गणित, ऑप्शन बी सांख्यिकीय, सी बीजगणित या डी अंकगणित। गणित की सभी शाखाओं में सबसे प्राचीनतम शाखा अंकगणित है। नेक्स्ट है, रेखा गणित में प्रायोगिक स्तर पर प्रयुक्त होने वाली शिक्षण विधि कौन सी है? ए प्रदर्शन विधि, बी आगमन विधि, सी निगमन विधि या डी उपरोक्त सभी। रेखा गणित में प्रायोगिक स्तर पर प्रयुक्त होने वाली शिक्षण विधि प्रदर्शन विधि है। नेक्स्ट है, जैकब एल मोरेनो का संबंध किस विधि से है? ए प्रश्न उत्तर विधि, बी सूक्ष्म शिक्षण विधि, सी व्यक्ति अध्ययन विधि, डी समाजमिति विधि। जैकब एल मोरेनो का संबंध समाजमिति विधि से है।
नेक्स्ट है, गणित विषय की क्या विशेषता है? ऑप्शन ए तर्कपूर्णता, ऑप्शन बी परिणामों की निश्चितता, ऑप्शन सी शुद्धता, ऑप्शन डी इनमें से सभी। गणित विषय की विशेषता तर्कपूर्णता, परिणामों की निश्चितता, शुद्धता तीनों है। राइट आंसर ऑप्शन डी सभी। नेक्स्ट है, चिंता, बोध, तर्कशक्ति, विश्लेषण की क्षमता बढ़ाने वाला विषय कौन सा है? ए भूगोल, बी गणित, सी सामाजिक विज्ञान, डी भाषा। चिंता, बोध, तर्कशक्ति, विश्लेषण करने की क्षमता बढ़ाने वाला विषय गणित है। नेक्स्ट है, किसी वृत्त की परिधि तथा व्यास में संबंध स्थापित करना इनमें से कौन सी विधि सहायक होगी? ऑप्शन ए संश्लेषण विधि, बी प्रयोगात्मक विधि, सी आगमनात्मक विधि, डी प्रदर्शन विधि। तो राइट आंसर हो जाएगा बी प्रयोगात्मक विधि। किसी वृत्त की परिधि तथा व्यास में संबंध स्थापित करने के लिए प्रयोगात्मक विधि सहायक होगी। नेक्स्ट है, गणित में निदानात्मक परीक्षण का क्या उद्देश्य होता है? ऑप्शन ए प्रगति पत्रक को भरना, बी सत्रांत परीक्षा के लिए प्रश्न पत्र की योजना बनाना, सी बच्चों की समझ में निहित रिक्तियों को जानना, डी अभिभावकों को प्रतिपुष्टि देना। गणित में निदानात्मक परीक्षण का उद्देश्य होता है बच्चों की समझ में निहित रिक्तियों को जानना। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, जियो बोर्ड किसके शिक्षण का एक प्रभावी साधन है? ऑप्शन ए आधारभूत ज्यामितीय अवधारणाओं जैसे किरणें, रेखाएं और कोण के शिक्षण का एक प्रभावी साधन है। बी ज्यामितीय आकृतियां और उनकी विशेषताओं के लिए। ऑप्शन सी द्विमा और त्रिमा आकृतियों में अंतर करने के लिए, या ऑप्शन डी सममिति की अवधारणाओं के शिक्षण के लिए। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ज्यामितीय आकृतियां और उनकी विशेषताओं के शिक्षण का एक प्रभावी साधन है जियो बोर्ड। नेक्स्ट है, निम्नलिखित पैटर्न से क्या ज्ञात होता है? एक प्लस एक दो, दो प्लस दो चार, तीन प्लस तीन छः, दस प्लस दस बीस। ऑप्शन ए गिनती, ऑप्शन बी सम और विषम संख्याएं, ऑप्शन सी दो का पहाड़ा निर्माण, ऑप्शन डी अभाज्य संख्याएं। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी दो का पहाड़ा निर्माण।
नेक्स्ट है, एक विद्यार्थी क्लास में भरे हुए पानी को ग्लास का आयतन बताता है, छात्र को स्पष्ट नहीं है। ऑप्शन ए आयतन की अवधारणा, बी आयतन की माप, सी आयतन का सूत्र या डी आयतन की इकाई। एक विद्यार्थी को ग्लास में भरे हुए पानी को वह ग्लास का आयतन बताता है, तो उसकी जो अवधारणा है वह आयतन की इकाई से वह अपरिचित है, आयतन की इकाई संबंधी अवधारणा उसकी स्पष्ट नहीं है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, गणित के नियम एवं सिद्धांत में समावेश होता है। ऑप्शन ए वैधता का, बी विश्वसनीयता का, सी ए और बी दोनों का या डी कल्पना का। गणित के नियम एवं सिद्धांत में समावेश होता है वैधता का। वैधता मीन्स होता है प्रामाणिक है या नहीं, वैलिडिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणित की प्रकृति एवं तार्किक चिंतन में संबंध है। ऑप्शन ए निकटतम, बी सामान्य, सी असामान्य या डी न्यूनतम। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए निकटतम। गणित की प्रकृति एवं तार्किक चिंतन के बीच संबंध निकटतम है। नेक्स्ट है, गणित विषयों पर होने वाले अनुसंधानों में प्रमुख योगदान किसका होता है? ऑप्शन ए कल्पना का, बी तार्किक चिंतन का, सी गणितीय मूल का और डी गणितीय समस्याओं का। गणित विषयों पर होने वाले अनुसंधानों में प्रमुख योगदान होता है तार्किक चिंतन का। नेक्स्ट है, किस विषय में अमूर्त ज्ञान को मूर्त रूप प्रदान किया जाता है? ऑप्शन ए गणित, बी भूगोल, सी इतिहास, डी हिंदी। गणित विषय में अमूर्त ज्ञान को मूर्त रूप प्रदान किया जाता है। नेक्स्ट है, गणित की तुलना धार तेज करने वाले पत्थर से की जाती है। गणित की तुलना धार तेज करने वाले पत्थर से की जाती है, यह कथन किसका है? ऑप्शन ए हॉम्स का, option B Froebel, C Freud, D Skinner. गणित की तुलना धार तेज करने वाले पत्थर से की गई है, यह कथन है हॉब्स का। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस कार्य में गणित उपयोगी नहीं है? ऑप्शन ए मानसिक विकास में, बी शारीरिक विकास में, सी दार्शनिक विकास में या डी भौतिक विकास में। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी दार्शनिक विकास में। दार्शनिक विकास में गणित उपयोगी नहीं है।
नेक्स्ट है, गणितीय भाषा का स्वरूप कैसा होता है? ऑप्शन ए सामान्य भाषा के रूप में, बी पृथक भाषा के रूप में, सी कठिन भाषा के रूप में या डी सरल भाषा के रूप में। तो गणितीय भाषा का स्वरूप होता है पृथक भाषा के रूप में। लास्ट क्वेश्चन है, गणित सभी विज्ञानों का द्वार एवं कुंजी है, यह कथन किसका है? गणित सभी विज्ञानों एवं द्वार का कुंजी है, यह कथन option A Roger Bacon, option B Hamilton, C Plato या डी रसेल। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रोजर बेकर का। गणित सभी विज्ञानों का द्वार एवं कुंजी है, यह कथन रोजर बेकर का है। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। Thank you for watching.